फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Kanwaria classes by Rajesh में। दोस्तों, आज मैं व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किस आधार पर दिया, इसको एक दोहे के माध्यम से बताना चाहूँगा आपको और अच्छे से इसको आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगी। तो हुआ यूँ था, कल जब रात में मैं सोया हुआ था तो मैं सोच रहा था, था कि व्यक्तित्व का वर्गीकरण आपको किस तरीके से पढ़ाया जाए कि आपको ये किसने दिया और किस आधार पर दिया, वो आपको अच्छे से पता चल चल सके। तभी अचानक मेरे सामने कबीरदास जी महाराज प्रकट होते हैं और उन वो मेरे कान में एक दोहा कहते हैं और बोलते हैं कि ये दोहा आप अपने स्टूडेंट्स को सुना दीजिएगा।
Seriously, what?
तो मैंने उनको thank you कहा और अब मैं इस दोहे के आधार पे आपको व्यक्तित्व का वर्गीकरण समझाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों शुरू करते हैं। इसमें दोहा इस प्रकार से था: कपिल मुनि स्वभाव से केचम से शरीर, डाइक चिंतन कर गया जुंग साई को वीर। तो कबीर साहब ने मुझे ये भी कहा था कि इसे गा के सुनाना, चाहे उनके कानों में दर्द हो चाहे कुछ
What? What the fuck?
हो, तो अपने कानों को आप कुछ देर के लिए थोड़ा सा आ, कवर कर लीजिए। मैं शुरू करने जा रहा हूँ।
No! God, please, no! No! No!
Kapil मुनि स्वभाव से केचम से शरीर, कपिल मुनि स्वभाव से केचम से शरीर, डाइक चिंतन कर गया जुंग साय को वीर कबीरा, जुंग साय को वीर। हाँ तो दोस्तों, मैं समझ सकता हूँ कि आपके कानों को बहुत ज़्यादा परेशानी हुई होगी, लेकिन इसके आधार पे अभी मैं आपको व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने, किस मनोवैज्ञानिक ने दिया और वो किस आधार पे दिया था, यह अभी आपको समझाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, इसमें आप समझ सकते हैं, कपिल मुनि, ये जो कपिल मुनि है उन्होंने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था स्वभाव के आधार पर। यानी इस व्यक्तित्व क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि कपिल मुनि ने किस आधार पे व्यक्तित्व को वर्गीकृत किया था, तो वहाँ पे आप लिखोगे स्वभाव के आधार पर, शरीर के आधार पर नहीं किया था, चिंतन के आधार पर नहीं किया था, साइको साइको यानी मनोविज्ञान के आधार पर नहीं किया था। या क्वेश्चन उल्टा पूछा जा सकता है कि स्वभाव के आधार पर किसने मनोविज्ञान व्यक्तित्व को वर्गीकृत किया था, तो वहाँ पर आप कपिल मुनि बताओगे, केचम नहीं बताओगे, यानी केचमर नहीं बताओगे, डाइक यानी tharndaik नहीं बताओगे, जुंग नहीं बताओगे। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कपिल मुनि ने स्वभाव के आधार पर व्यक्तित्व को वर्गीकृत किया था। इसके बाद में केचम से, केचम से शरीर, केचम से मैंने लिया है केचमर, केचमर ने शरीर के आधार पर व्यक्तित्व को वर्गीकृत किया था। और इसके बाद में डाइक, डाइक से हम लेंगे tharndaik, तो tharndaik ने चिंतन के आधार पर व्यक्तित्व को वर्गीकृत किया था। क्वेश्चन आ सकता है चिंतन के आधार पर किसने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था, तो वहाँ पे आपको बताना है tharndaik ने चिंतन के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। आपको जुंग नहीं बताना, आपको केचम नहीं बताना, आपको कपिल मुनि नहीं बताना। तो इसमें ऐसा भी पूछा जा सकता है कि tharndaik ने किस आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। तो वहाँ पे स्वभाव, शरीर, चिंतन, मनोविज्ञान ऐसा कुछ आ सकता है, तो उनमें से आपको बताना है थान tharndaik ने चिंतन के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। तो इसके बाद है जुंग। जुंग ने साइको, साइको होता मनोविज्ञान, तो जुंग ने मनोविज्ञान के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। तो ये चार मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कपिल मुनि ने किसके आधार पर किया था? स्वभाव के आधार पर किया था। केचम ने किसके आधार, kechmar ने किसके आधार पर किया था? शरीर के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। जुंग ने psychology, साइको यानी मनोविज्ञान के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। और इधर इसी लिस्ट में हम थोड़े आगे बढ़े तो tharndaik ने, डाइक से मैंने लिया tharndaik, तो tharndaik ने चिंतन के आधार पर वर्गी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। थोड़ा बहुत आगे बढ़े तो मैं आपको एक बार फिर से अलग से बताता हूँ। देखिए यहाँ पे कपिल मुनि सामने है, तो कपिल मुनि ने किसके आधार पर किया था? स्वभाव के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। kechmar, kechmar ने किसके आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था? इन्होंने शरीर के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। tharndaik ने किसके आधार पर किया था? इन्होंने चिंतन के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। अब जुंग महोदय की बात करें तो जुंग ने मनोविज्ञान के आधार पर, जहाँ पे हमने बोला था साइको, तो मनोविज्ञान के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। तो अपना जो दोहा था, कपिल मुनि स्वभाव से, केचम से शरीर, डाइक चिंतन कर गया, जुंग साइको वीर। इससे आप बड़ी ही आसानी से व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस मनोवैज्ञानिक ने किस चीज़ को आधार लेकर किया वो आसानी से बता सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो? अगर अच्छा लगा तो फिर लाइक किए कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लगे रहिए अपनी स्ट्रीम में। Bye friends.